अगर टॉपर से पूछा जाए कि तुमने कैसे अचीव किया तो उसका मेन सीक्रेट होगा time table. अगर time table सही है तो आप क्या नहीं कर सकते हो। तो मॉर्निंग, नून, इवनिंग, नाइट, चार तरीके का टाइम है जब आप एक्टिवली लर्निंग कर सकते हो। तो कब कौन सा टॉपिक सेलेक्ट करना है एंड कैसे सारा टाइम डिवाइड करना है, देख लेते हैं। सो मॉर्निंग को आपने न्यू टॉपिक स्टार्ट करना है। नून जब मतलब ट्वेल्व ओ क्लॉक का टाइम होता है तब आपने करना है रिकैप्चुलेशन, मतलब अपने माइंड से वो टॉपिक से रिलेटेड पूछना है। इवनिंग को आप जाओगे प्रीवियस टॉपिक जो आपने कल पढ़ा था, एंड नाइट को आपने दोनों टॉपिक रिवाइज करने हैं, कल वाला और आज वाला। तो ऐसे कुछ अगर आप प्लानिंग करके चलते हो तो आप, आप भी अपनी लाइफ में अपना गोल अचीव कर सकते हैं। याद रखिए time table में फ्लेक्सिबिलिटी हो सकती है, आपका दिन अलग है, आपकी बॉडी अलग है, आपकी टाइमिंग अलग है, तो आप चेंज कर सकते हो। मॉर्निंग में आपको सिटिंग मैं जैसे देती हूँ सिक्स ए एम से एट ए एम। देन आपको मॉर्निंग रूटीन जो फॉलो करनी है शुड बी हेल्दी। मॉर्निंग में आपको सबसे पहले अपनी आईज़ को वॉश करना है प्रॉपरली, ठीक है। देन टीथ को ब्रश करना है जो नॉर्मली हम करते हैं, एंड ल्यूक वार्म वाटर पीना है। देन थोड़ी सी एक्सरसाइज। एक्सरसाइज में ज़रूरी नहीं है कि हमने योगा करने बैठ जाना, जो आपको अच्छा लगता है। बेसिकली एक्सरसाइज का मेन मोटिव होता है कि हम अपनी बॉडी में एनर्जी क्रिएट करें। एनर्जी कैसे आएगी? जब हम थोड़ा सा जंपिंग करेंगे, ठीक है, जब ब्लड का सर्कुलेट अच्छे से हो जाएगा। तो वो तो हम जैसे गेम खेलेंगे तब भी हो जाएगा, डांस करेंगे तो भी हो जाएगा, तो थोड़ा सा एंटरटेनमेंट भी कर सकते हो आप। वो डिपेंड करता है अब आपके ऊपर। अगर आप ज़्यादा करोगे ज़ोर ज़ोर से तो आप थक जाओगे, तो इसलिए लाइट सा कोई डांस, लाइट सा कोई गेम खेल सकते हो। अगर आपको एक्सरसाइज कंफर्टेबल लगती है तो आप एक्सरसाइज कर लेना। बाद में आता है जी मेडिटेशन। मेडिटेशन, जब आप मेडिटेशन करने लग जाओगे आपकी लाइफ में बहुत पॉजिटिव चेंजेस आएंगे, क्योंकि आप अपने माइंड को एक बॉस के तरीके से प्रिपेयर करोगे। जब आपका माइंड बॉस बन गया तो वो सारी चीज़ों को ऑटोमेटिकली मैनेज कर लेगा। तो इस रूटीन को आपको लग जाएंगे 25 से 30 मिनट। उसके बाद आपको बैठ जाना है अपनी स्टडी के लिए। स्टडी के लिए आप एक घंटा या दो घंटा दे सकते हो, depend on your topic, and topic should be new. जो टॉपिक आपको लेंथी लगता है वो टॉपिक आप इस टाइम पर स्टार्ट करिए। जो टॉपिक आपको लगता है कि ज़्यादा कंसंट्रेशन मांगता है वो मॉर्निंग में स्टार्ट करोगे तो जल्दी लर्न हो जाएगा। उसके बाद आता है एट ए एम का ओवर टाइम। आपकी स्टडी का टाइम ओवर है, अब आपके पास ऑप्शन है आपने कैसे यूटिलाइज़ करना है। मैं यूटिलाइज़ करती हूँ कि मैं अपनी मम्मी की हेल्प करती हूँ किचन में, ठीक है, या फिर रूम वगैरह क्लीनिंग में हेल्प कर देती हूँ, या फिर कपड़े सुखाने में, जो भी आपको लगता है ऑप्शनल, जो आपकी मम्मा की रिक्वायरमेंट है उसमें आप कर सकते हो। एंड जो जॉब करते हैं वो अपना जॉब रूटीन फॉलो करेंगे। अब आ गया हमारा इंजॉय करने का टाइम, क्योंकि मॉर्निंग में उठे, स्टडी किया, थक गए थे, मम्मी के साथ काम करवाया, थोड़ा सा टायर्ड फील कर रहे थे, तो अब हमने करना है थोड़ा सा इंजॉय।
तो क्या कर सकते हो, पहले तो पानी पियो हर एक घंटे के बाद, फिर जो भी करना आपको अच्छा लगता है, आपका जिससे माइंड कंफर्टेबल होता है वो कर सकते हो। अब आता है हमारा सिटिंग टाइम, जो हमारी स्टडी के लिए है 11 पी एम टू 12:30, ठीक है जी। इसमें हमने करनी है रिकैप्चुलेशन, जो मॉर्निंग में टॉपिक पढ़ा था उसके रिलेटेड आपने रिकैप्चुलेट करना है, जो जो आपने पॉइंट नोट किए थे। अपने से पूछना है कि वो टॉपिक में क्या था, फिर देखते हैं आपका माइंड आंसर कर पाता है या नहीं। अगर नहीं कर पाता तो फटाफट से जो जो पॉइंट भूले हैं उसी पर फोकस करना है, सारे टॉपिक के ऊपर फोकस नहीं करना है, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इस टॉपिक को ज़्यादा टाइम चाहिए तो आप रिपीट करोगे, क्योंकि एक टॉपिक करना है पर करना अच्छे से। अब आपका आता है रेस्ट टाइम, ठीक है, क्योंकि माइंड ने बहुत सारी एक्टिविटीज़ कर ली, बेशक उसको इंजॉयमेंट भी मिला, लेकिन वो उस टाइम अपना वर्क कर रहा था, तो इसलिए उसको रेस्ट। एंड उसके बाद आप इंजॉय कर सकती है अपना tea time with your family. So this is a break time and इसमें आप टी जब पियोगे तो आपके माइंड को रिलैक्स मिलेगा। आप टी की जगह कॉफ़ी पीते हो, ग्रीन टी पीते हो, वो आपके ऊपर है कि आप क्या फॉलो कर रहे हो डाइट पे। अब आ जाओ थ्री ओ क्लॉक से लेके फोर ओ क्लॉक तक। अब आपको देखना है यूट्यूब पर अपने सब्जेक्ट के according video and previous year के question paper and question paper को टिक करते जाना है, क्वेश्चंस को जो जो आपके हो चुके हैं, जो जो रह चुके हैं। इससे आपको क्या होगा, आपको सारी क्वेश्चंस की क्वालिटी का पता चलता रहेगा। एंड लेक्चर जो आप यूट्यूब पर देख रहे हो उसमें सिर्फ पॉइंट्स नोट करिए, पूरे नोट्स डिट्टो नहीं बनाने लग जाना। अगर वो यूट्यूबर आपको नोट्स देता है तो परचेज कर लो ना यार, टाइम क्यों ख़राब करे उस। तो नोट्स बनाने की जगह आप अपना टाइम उसको रिवीजन में लगा सकते हो, ठीक है। अब आता है फोर ओ क्लॉक से सिक्स ओ क्लॉक का टाइम, जब आप रिटन टेस्ट लोगे अपना, जो टॉपिक आपने कल पढ़ा था, ठीक है। तो उसका जब आप टेस्ट लोगे आपको साथ के साथ चेक करना है, देखना है कहाँ पर इशू आ रहा है, सारे टॉपिक में आ रहा है या किसी स्पेसिफिक एरिया में आ रहा है, तो वहाँ पर ज़्यादा कंसंट्रेशन देनी है हमने। अब आता है सिक्स ओ क्लॉक से लेके एट ओ क्लॉक तक का टाइम शाम के, जब आप वॉक भी कर सकते हो, टॉक भी कर सकते हो और फ्रेंड्स के साथ घूमने भी जा सकते हो। यहाँ आपको दो घंटे का टाइम मिल गया है। अब जो जॉब करते हैं वो जॉब वाले स्टूडेंट यहाँ पर अपनी स्टडी कर सकते हैं instead of walk, talk and TV. अब आता है time eight P M to ten P M. Concentration करना है वो पोर्शन पर जहाँ पर आपने मिस्टेक की थी, कल वाले टॉपिक में और आज वाले टॉपिक में, दोनों को ही रिवाइज कर लेना है। और एक डायरी लेनी है, उस पर आपने सारी समरी लिखनी है शॉर्ट फॉर्म में कि टॉपिक में क्या मेन मेन पॉइंट्स थे। इससे होगा क्या, आपकी सारी रिवीजन हो जाएगी। और फाइनली आपने सो जाना है। जो जो टाइम जब जब है तब तब एक्शन लेना है।